मुंबई की विशेष अदालत ने अरबाज मर्चेंट और मुनमुन धमेचा सहित आर्यन खान की जमानत याचिका एक बार फिर खारिज कर दी है। आर्यन खान और सात अन्य को 3 अक्टूबर को मुंबई क्रूज ड्रग्स मामले में गिरफ्तार किया गया था। शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान पहले ही 18 दिन जेल में बिता चुके हैं। आर्यन फिलहाल आर्थर रोड जेल में बंद हैं। मुंबई की विशेष अदालत ने पिछली सुनवाई के दौरान आर्यन की जमानत अर्जी पर अपना आदेश सुरक्षित रख लिया था। अरबाज मर्चेंट सहित सात अन्य लोगों के साथ आर्यन खान को एनसीबी ने कार्डेलिया क्रूज जहाज पर छापेमारी के बाद गिरफ्तार किया था। 9 नवंबर को दिवाली के साथ नवंबर के पहले सप्ताह में अदालतें छुट्टी पर चली जाएंगी। यदि आर्यन खान को नवंबर के पहले सप्ताह से पहले जमानत नहीं मिलती है तो उनका जेल प्रवास और लंबा हो जाएगा। मुंबई क्रूज ड्रग्स मामले में आर्यन खान और अन्य आरोपी 3 अक्टूबर को गिरफ्तार होने के पहले ही दो हफ्ते से अधिक समय जेल में बिता चुके हैं। एनसीबी के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े ने आर्यन खान और अन्य की जमानत याचिका खारिज होने पर टिप्पणी करने से इनकार कर दिया है। हालांकि वानखेड़े ने सत्यमेव जयते कहकर हस्ताक्षर कर दिए। मुंबई की विशेष अदालत द्वारा मुंबई क्रूज ड्रग्स बस्ट मामले में एक बार फिर आर्यन खान की जमानत याचिका खारिज करने के साथ उनके वकील अब बॉम्बे हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। इस बीच आर्यन खान को कुछ और दिन आर्थर रोड जेल में बिताने होंगे। तीन आरोपियों आर्यन खान, अरबाज मर्चेंट और मुनमुन धमेचा की जमानत याचिका खारिज कर दी गई है। दोस्तों, आपकी इस बारे में क्या राय है? कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही ऐसे और भी ट्रेंडी न्यूज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।